स्वामी जी कहते हैं, स्वामी विवेकानंद कहते हैं, तुम तभी और केवल तभी हिन्दू कहलाने के लायक हो जब सामने खड़ा व्यक्ति जो है वो हिन्दू नाम रखता है। तो किसी भी प्रांत का है, किसी भी भाषा का है, तुमको ऐसा लगता है तुम्हारा अपना भाई है? तुम तभी और तभी हिन्दू कहलाने के लायक हो जो सामने खड़ा व्यक्ति अपने आप को हिन्दू कहता है और कष्ट में है, तुमको लगता है तुम्हारा अपना बेटा, अपना भाई वो संकट में आया, तुमको लगता है? अगर लगता नहीं लगता तो तुम हिन्दू कहलाने के लायक नहीं हो। ये स्वामी विवेकानंद ने कहा, हिन्दू कहलाना, मैं हिन्दू हूं, क्योंकि फैशन नहीं है। हिन्दू कहते ही हमारे मन के अंदर के भाव कैसे आध्यात्मिक हो जाते हैं। हमारा मन करुणा से, संवेदना से, भावनाओं से भरता है कि नहीं भरता है? मेरे पास जो भी कुछ है वो परमात्मा का है, ये भाव आता है कि नहीं आता है? मेरे सामने खड़ा कोई बीमार है, वो रोगी है, वो निरक्षर है, वो गरीब है, अभावग्रस्त है, वो परमात्मा का रूप दिखता है कि नहीं दिखता है? दिखता है तो, तो हिन्दू कहलाने के लायक हो। ये छोड़ दो हिन्दू कहना अपने आप को, कितना कठोर शब्दों में बोलते हैं। ये भारत का दर्शन है। और ये जिसको आवश्यकता है उस आवश्यकता को देखकर उसको परमात्मा के स्वरूप में स्वीकार कर उसकी सेवा करने में धन्यता का अनुभव करना, यह भारत का हिन्दू दर्शन है, भारत का दर्शन है। एक पादरी जो थे वे रमन महर्षि के पास गए और कहते हैं कि ऋषिवर, मैंने सुना है आप ईश्वर से बात करते हैं, आपने ईश्वर को देखा है? बोले हाँ देखा है। आप बात भी करते हैं? हाँ बात करते हैं। हमको मिलवा सकते हैं? हाँ आपको मिलवा सकते हैं। कब? कल आइए आप सुबह, कल प्रातःकाल आइए। और रमन महर्षि के दरवाजे पर अगले दिन वो पादरी पहुंच गए। रमन महर्षि कहते हैं चलिए मेरे साथ आइए। दूर पैदल चलते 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 एक झोंपड़ी के सामने रमन महर्षि रुक गए, अंदर गए। एक कुष्ठ रोगी है, उसकी सेवा किए, उसके घावों को साफ किए, वहां औषधि बैंडेज किए। उसी के घर में चूल्हा है, जला करके खिचड़ी बनाए, खिचड़ी बना करके उस रोगी को खिलाए। इसमें घंटा डेढ़ घंटे का समय उनका लग गया। उसको प्रणाम किया और कहा प्रभु कल हम फिर आएंगे। वो अब कुटिया के बाहर निकले। बाहर तो ये पादरी प्रतीक्षा कर रहा है, चलो वापस चलते। अरे आप तो भगवान से मिलाने लेके लेने के लिए जाने वाले थे। रमन महर्षि कहा था मैं तो भगवान के पास से ही आ रहा हूं, तुम कहां थे?
मैं तो प्रभु की सेवा करके आ रहा हूं, तुमने देखा नहीं। अर्थात उस कुष्ठ रोगी के अंदर भी प्रभु जानकर सेवा करना रमन महर्षि नहीं कर रहे। देश का प्रत्येक व्यक्ति इस बात को, इस भाव को मानता है और वही हिंदू है। ध्यान में रखिए, भारत का सेवा का दर्शन है ये। दुनिया इस बात को मानती नहीं है, जानती भी नहीं है, क्योंकि वो सबके अंदर परमात्मा दुनिया का कोई भी विचार मानता ही नहीं है। हम मानते हैं। वो कहते हैं परमात्मा सातवें आसमान पर। अगर मैं कहूं मेरे अंदर गॉड है तो ये ब्लास्फेमी हो जाएगा, इसका मृत्युदंड है। फिर मैं कहूं मेरे अंदर अल्लाह है, ये ब्लास्फेमी हो जाएगा, मृत्युदंड है। फिर ये नहीं कह सकते वो सातवें आसमान। हिंदू हिम्मत से कहता है जैसा मैं तत्त्वमसि वही तुम हो, जो मैं हूं परमात्मा का रूप वही तुम हो, तत्त्वमसि। और तुम भी वही, मैं भी वही, तो कष्ट तुम्हारा मेरा नहीं होगा। ऐसा कैसे हो सकता है? होगा। और ये भारत की महान परंपरा में सेवा अर्थात ईश्वर की सेवा यही माना गया।